आपने ये तो सुना ही होगा कि age is just a number. चाहे अगर छोटा से छोटा बच्चा हो या कोई बूढ़ा इंसान, अगर कुछ ठान ले और किसी चीज़ के लिए पैशनेट हो तो वो किसी भी उम्र में कभी भी कुछ भी कर सकता है और एक मुकाम हासिल कर सकता है। तो मैं आज लेके आई हूँ एक ऐसी ही बच्चे की story जिसने पूरा इंटरनेट हिला डाला। जी हाँ, आज हम बात करेंगे Sreelakshmi Suresh की। Sreelakshmi Suresh का जन्म 1998 में कोझिकोड डिस्ट्रिक्ट ऑफ kerala में हुआ था। इनके माता पिता मिस्टर सुरेश मेनन और मिसेस विजू सुरेश हैं। Sreelakshmi ने महज तीन साल की उम्र में कंप्यूटर चलाना सीख लिया था और चार साल की एज तक इन्होंने डिजाइनिंग भी करना शुरू कर दिया था और अपनी पहली वेबसाइट छह साल की उम्र में बना डाली थी। ये एक ऐसी लड़की थी जिन्होंने प्रेजेंटेशन हायर सेकेंडरी स्कूल में एडमिशन लिया था और ये 2007 में ही बना था। तब इस साइट के पास कोई वेबसाइट नहीं थी। तो Sreelakshmi ने, एक छोटी सी बच्ची ने, जो कि केवल नौ या दस साल की होगी, उसने इस स्कूल को एक काफी बढ़िया वेबसाइट बना के दी। Sreelakshmi के पैशन ने पूरे वर्ल्ड में नाम कमाया 2006 तक। इनको youngest webdesigner के खिताब से भी नवाजा गया, जिसने महज छह साल की उम्र में अपना वेबसाइट बना दिया था। और इन्हें youngest ceo के नाम से भी जाना जाता है। company स्टार्ट करने के लिए केवल 11 साल की उम्र में दो यंगस्टर्स के साथ, एक हर्ली जोडियन जिन्हें वर्ल्ड्स youngest ceo माना जाता है आठ साल की उम्र में, और एक हैं अजय पुरी जिन्हें वर्ल्ड्स youngest website designer माना जाता है तीन साल की उम्र में। हालांकि उन्हें youngest अचीवर का अवार्ड दिया गया है। हाँ, इनसे भी कम उम्र के लोग हैं जिन्होंने बनाया है, लेकिन इनके टैलेंट को काफी सराहा गया है। और ये टाइनी लोगो और eDesign के लिए लगभग 20 फुली फंक्शनल वेबसाइट्स बना भी चुकी थी। अब बात करें कि इन्हें इतनी सक्सेस कैसे मिली, वो मिली सेल्फ डिसिप्लिन से, खुद को एक व्यवस्थित रूप में काम कराने से, और कोई भी काम इन्होंने जो भी काम किया वो एक प्रॉपर प्लानिंग से किया और पूरी डेडिकेशन से किया। Sreelakshmi एक रोल मॉडल है हमारे यंगस्टर्स के लिए, जिसने इतनी कम उम्र में लोगों को ये बताया कि age is just a number. Sreelakshmi ने काफी अवार्ड्स भी जीते हैं, जिनमें से दो तीन मैं आपको बता देती हूँ। The national child award for exceptional achievements in 2008, The won the Golden Web Award USA, the 60 plus Education Award Canada, the Feeble Minds Award of Excellence UK और भी कई खिताब हैं जो Sreelakshmi ने अपने नाम किए। तो मैं आप सभी को ये बताना चाहती हूँ कि age is just a number. अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो किसी भी उम्र में कर सकते हैं, ना लेट हुई है और ना जल्दी। सो थैंक यू एवरीबॉडी. ऐसी ही और motivational स्टोरीज के लिए हमारे साथ जुड़े रहें and please do not forget to like, subscribe and share.